तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक मिनट में दुनिया में कितने लोग मरते हैं। तो आपको भी पता होगा कि ये एक्चुअली एक एनालिटिकल स्टडी होती है, ना कि ऐसे कि एक मिनट में कितने लोग मरे, फिर नेक्स्ट मिनट में कितने लोग मरे। तो ये पर साल के हिसाब से निकाला जाता है, यानी एक साल में कितने लोग मरे। तो एक स्टडी के हिसाब से एक साल में पूरी दुनिया में 65 मिलियन लोग मरे थे। तो अगर हम इसे डिवाइड बाय 365 कर दे तो आ जाएगा एक दिन में कितने मरे, तो वन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड आ जाएगा। और अगर हम इसे हर घंटे के हिसाब से निकाले तो हर घंटे में सात हजार चार सौ पच्चीस लोग मरे थे। और उसके बाद हम हर मिनट में निकाले तो हर मिनट में 120 यानी 120 लोग मरे थे। तो आप इस स्टडी के हिसाब से समझ सकते हैं कि क्या रेशो है या क्या स्टडी है। और दूसरी बात है तो जानने वाली ये है कि ये रेशो बढ़ती घटती रहती है या फिर ये स्टडी के हिसाब से ये नंबर्स तो इंक्रीज डिक्रीज होते रहेंगे, बट कई जगह पे टेक्निकल या हेल्थ केयर एडवांसमेंट होती है तो वहां पे number कम हो जाते हैं, बट जहां पर हेल्थ केयर एडवांसमेंट नहीं है और हेल्थ केयर सेक्टर बल्कि डिग्रेड हो रहा है वहां पे ये नंबर्स बढ़ जाते हैं। तो इसके अराउंड ही आ जाता है। तो आप बताइए आपको ये फैक्ट कैसा लगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए।